Hello friends, study basic 24/7 में आपका स्वागत है। आज हम फिर से हाजिर हैं number system का एक और इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट लेकर के, जिसमें आज हम divisibility rule सीखेंगे और उसके इम्पोर्टेंट यूज भी जानेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो की सारी लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि रूल ऑफ डिविजिबिलिटी हम शुरू करने से पहले डिविजिबिलिटी को हम हिंदी में बोलते हैं विभाज्यता का नियम। विभाज्यता का नियम, ओके। देखो क्वेश्चन जब मैं कराना शुरू करूंगा प्रॉपर, अभी तो मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, तो मैं आ, हिंदी का यूज नहीं कर रहा हूं, वरना मैं जो मेरी वीडियो होगी वो बाइलिंगुअल होगी, यानी हिंदी एंड इंग्लिश दोनों यूज करेंगे हम, ठीक है। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने number system का यानी इंट्रोडक्शन दिया था, जिसमें even number, odd number, natural number, ये सारी चीज़ें मैंने बताई थी वहाँ पे, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर और प्राइम नंबर भी मैंने बताया था। तो वहाँ पे प्राइम नंबर मैंने बताया था कि होता क्या है, अगर उसको फाइंड करना है, जैसे बड़ी से बड़ी वैल्यू आ जाए तो उसको हम कैसे जानेंगे, वो चीज़ वहाँ पे नहीं बताई थी, मिस हो गया था। तो इसलिए मैं सबसे पहले प्राइम नंबर के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है, कि कैसे हम फाइंड करेंगे। प्राइम नंबर मतलब हिंदी में इसको हम अभाज्य संख्या कहते हैं, अभाज्य संख्या, ठीक है। अब प्राइम नंबर लिखा हुआ है, इट मीन्स अब यहाँ पर जैसे इसके लिए मैंने क्या बताया था, one and only two factors, यानी सिर्फ इसके दो ही फैक्टर होने चाहिए, ना इससे कम होने चाहिए और ना ज़्यादा होने चाहिए। तो मैं मान लेता हूँ कि कोई भी नेचुरल नंबर जो है वो x रहा होगा, और उसको अगर हमें जानना है तो इसके लिए होता है x is greater than equal to m हम मान सकते हैं। अभी मैं इसको जब क्वेश्चन करा रहा हूँ तो समझ में आ जाएगा। इसका मतलब क्या है कि जैसे मैंने सपोज करिए मुझे कोई नंबर जानना है, सपोज करिए मुझे जानना है वन सेवेंटी थ्री, ठीक है, वन सेवेंटी थ्री जानना है कि ये प्राइम नंबर है या नहीं है। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखो मैंने क्या बताया, x कोई नेचुरल नंबर हो सकता है, तो इसको मैं स्क्वायर करूंगा, x का स्क्वायर देखो लगा हुआ है ना, m यहाँ पे इसको डिनोट कर रहा है, तो x का स्क्वायर क्या हो जाएगा, यानी इससे बड़ा होना चाहिए, तो 14 का स्क्वायर कितना होता है 196, 13 जो अगर करेंगे आप 13 का स्क्वायर करेंगे तो 169। तो यहाँ पे क्या कहा गया, x is greater than equal to, यानी x इससे बड़ा हो या बराबर हो। तो मैं 14 का अगर स्क्वायर करता हूँ तो मुझे पता है कि 14 का स्क्वायर इससे बड़ा है, मतलब इससे ये बड़ा है, 14 square is greater than 173, ठीक है। अब मैं देख लूंगा कि 14 से पहले कितने सारे प्राइम नंबर बनते, तो 14 से पहले 2 है prime number, 1 prime number नहीं होता, मैं पहले ही बता चुका हूँ, 3, ठीक है, 5 हो जाएगा, 7 हो जाएगा, 11 हो जाएगा, 13 हो जाएगा, ये इतने सारे प्राइम नंबर हैं। इनमें से अगर ये किसी भी नंबर से ये डिवाइड हो गया इस प्राइम नंबर में से किसी भी नंबर से 173 डिवाइड हो गया तो इट मीन्स ये प्राइम नंबर नहीं है। अगर इनमें से किसी से भी नहीं डिवाइड हुआ तो इट मीन्स ये प्राइम नंबर है। तो ये जानने का तरीका होता है। यही मैंने उस वीडियो में नहीं बताया था, तो इसलिए मैंने कहा, मैंने सोचा सबसे पहले यही बता देते हैं। एक और हम जैसे क्वेश्चन कर लें, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। सपोज करिए जैसे मैंने आपको, आपके लिए 341 ले लिया, 341, ठीक है। अब 341 किसके, किसके इक्वल है या बड़ा है? 19 स्क्वायर कितना होता है? तो 361 होता है, तो जाहिर सी बात है, है बड़ा कि नहीं है? तो 19 स्क्वायर इज ग्रेटर देन 341। अब यहाँ से हम देखेंगे कि इसके कितने प्राइम फैक्टर हैं, तो 2 है, 3 है, ठीक है, 5, 7, 11, 13, 17, इतने इसके प्राइम फैक्टर हैं। लेकिन हम यहाँ पे देख रहे हैं कि क्या ये 11 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। 11 की डिविजिबिलिटी अभी मैं यहाँ पे बताऊंगा कि कैसे होता है। हालांकि ये तो बहुत छोटी सी नंबर है, तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री एंड इलेवन वन जा इलेवन, तो ये 11 से डिवाइड हो रहा है। इट मीन्स ये प्राइम फैक्टर, ये सॉरी प्राइम नंबर नहीं है, यानी अभाज्य संख्या ये नहीं है। तो आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी, अभाज्य संख्या ये नहीं है। तो इस, इस तरीके से आप बड़े से बड़े नंबर को आप जान सकते हो कि हाँ वो अभाज्य संख्या है कि नहीं है। बस आपको ये याद रखना है, ये x कोई भी नंबर जिससे आप स्क्वायर करोगे तो ये जो m है, जो भी पूछा जाएगा, जो वैल्यू पूछी जाएगी, सपोज करिए जैसे यहाँ 341 था, 173 था, तो ये m वो नंबर हो जाएगा। और उसके बाद जो आप देखोगे कि या तो इसके इक्वल होना चाहिए या इससे बड़ा होना चाहिए, यही चीज़ हमारी चेक करने के लिए है, ठीक है। ऐसे हमें चेक करना है। तो चलिए आ जाते हैं रूल ऑफ डिविजिबिलिटी पे। तो सबसे पहले हम 2 की divisibility rule देखेंगे। 2 की divisibility rule क्या होती है? लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट क्या होनी चाहिए, यानी जो लास्ट डिजिट है वो या तो 0 हो, 2, 4, 6, 8, इन्हीं में से कोई एक होना चाहिए। लास्ट डिजिट को हम हिंदी में अंतिम संख्या कहते हैं। अंतिम संख्या जो इसकी 0, 2, 4, 6, 8 होनी चाहिए, इनमें से कोई भी एक हो। जैसे हम आ, कोई भी नंबर लिख लेते हैं, जैसे 4, 6, 8, 3, 4। अब आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि ये टू से डिविजिबल है या नहीं है, तो आप कहोगे है, या पूरा डिवाइड करने की जरूरत नहीं। मैंने देखा लास्ट में 4 है तो इट मीन्स ये है, ठीक है। ऐसे कोई भी नंबर ले लेते हैं, सपोज करिए मैंने ले लिया 3, कोई भी कितना भी बड़ा नंबर क्यों हो। अब ये 2 से डिविजिबल है तो नहीं है, और ये है, ठीक है। 4 में क्या होता है, 4 में लास्ट की जो है 2 डिजिट्स या तो 0 हो या जो कोई भी नंबर जैसे लिखा हो, जैसे मान लो लास्ट में 64 लिख जाए, तो लास्ट की जो 2 डिजिट या तो 4 से डिविजिबल हो या तो लास्ट की 2 डिजिट 0 होनी चाहिए, ठीक है। तो कोई भी नंबर जैसे मैं मान लो लिख लेता हूँ ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड, ये 4 से डिविजिबल है, हाँ है। मैंने कोई भी नंबर लिख लिया 8 6 7 3 3 7 6 4, ये 4 से डिविजिबल है, हाँ है, क्योंकि लास्ट की 2 डिजिट्स इसको 4 से हम डिवाइड कर सकते हैं, यानी 4 से डिविजिबल है। ये चीज हमें पता चल गई। सिमिलरली 8 में क्या होता है, 8 में लास्ट की 3 डिजिट या तो 0 होनी चाहिए एंड या तो लास्ट की थ्री डिजिट वही सेम जैसे फोर का था कि थ्री डिजिट डिवाइड हो जाए, तो जैसे ये एट से डिवाइड हो जाएगा, एट से बन जाए, यानी ये, तो ये होना चाहिए लास्ट की थ्री डिजिट या तो एट से डिवाइड हो या लास्ट की थ्री डिजिट जीरो हो। एक चीज यहाँ पे आप नोटिस कर रहे होंगे, मैंने देखो मैं इसको ये भी तो कह सकता हूँ कि जैसे टू की पावर वन था तो क्या हुआ, लास्ट की वन डिजिट, यानी जब पावर वन था तो लास्ट डिजिट देखी गई सिर्फ, ठीक है। यहाँ भी हम वही चीज यूज कर सकते हैं, या तो लास्ट में ये नंबर हो और या लास्ट की टू डिजिट लास्ट की जो डिजिट है वो टू से डिविजिबल हो, बात तो वही हुई ना, जैसे ये टू के मल्टीपल्स ही तो है, टू मल्टीप्लाई ही है, तो जैसे टू जीरो जा जीरो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, ऐसे हैं, ठीक है। और यहाँ पे फोर के लिए मैंने क्या बताया, टू का स्क्वायर, और टू का स्क्वायर मतलब स्क्वायर था तो मैंने कहा लास्ट टू डिजिट, ठीक है, लास्ट की टू डिजिट्स होनी चाहिए, यानी अंतिम दो संख्या होनी चाहिए। और जब मैंने क्यूब की बात की, यानी टू क्यूब की बात की, टू टू पावर थ्री, तो यहाँ पे मैंने कहा last three digits, last three digits. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हम वही यहाँ पे टू की पावर जब वन था तो लास्ट डिजिट की बात की, की गई, टू का पावर टू था तो लास्ट टू डिजिट की बात की गई। ऐसे हमें सपोज करिए सिक्सटीन का जानना हो तो इट मीन्स उसकी डिविजिबिलिटी क्या हो जाएगी, जैसे अगर हम लिख दें टू टू पावर फोर तो हम आराम से जान सकते हैं टू टू पावर फोर की हम डिविजिबिलिटी जानेंगे तो कैसे जानेंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे लास्ट फोर डिजिट, क्योंकि पावर फोर है, या तो फोर डिजिट होनी चाहिए जीरो और या तो फोर डिजिट लास्ट की डिवाइड होनी चाहिए। तो ऐसे हम इसको टू फोर एट का जान सकते हैं। फिलहाल इस टाइप के क्वेश्चन बहुत कम ही आते हैं कि टू फोर एट पे क्वेश्चन पूछा जाए। टू फोर एट पे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं वो हम अगली स्लाइड में बता रहे हैं आपको। हम इसमें फिलहाल जो टू फोर एट से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं, टू से तो बहुत कम क्वेश्चन बनते हैं क्योंकि नॉर्मल तो ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे नहीं, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन हो जाएगा कि ऐसे पूछ ले फोर सिक्स एट जीरो ये टू से डिविजिबल है या नहीं, ऐसे क्वेश्चन तो नहीं बनते हैं। हाँ, लेकिन इस पे स्क्वायर से इससे रिलेटेड स्क्वायर पे क्वेश्चन बनते हैं, वो बहुत हेल्पफुल होंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि अगर हम बात करें लास्ट की डिजिट, जैसे यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ n is equal to n square, ऐसे लिख देता हूँ, तो देखिए अगर मैं बात करूँ जीरो की, तो जीरो की लास्ट डिजिट क्या होगी, आप कहोगे जीरो होगी। वन का स्क्वायर क्या होगा, वन का स्क्वायर आप कहोगे वन, टू का स्क्वायर यानी फोर हो जाएगा, ठीक है, और थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, फोर का स्क्वायर आप कहेंगे सिक्सटीन हो जाएगा यानी लास्ट डिजिट सिक्स, ऐसे फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव यानी लास्ट डिजिट फाइव है, सिक्स स्क्वायर थर्टी सिक्स यानी लास्ट डिजिट सिक्स है, एंड सेवन का स्क्वायर Forty nine last digit nine है एंड एट का स्क्वायर कितना हो जाएगा? सिक्सटी फोर तो इसकी लास्ट डिजिट फोर है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो लास्ट डिजिट कितनी आ रही है, या तो zero one four five six nine बस स्क्वायर करने पर यही लास्ट डिजिट होगी, ठीक है? स्क्वायर करने पर यही लास्ट डिजिट होगी। तो एक तो मेथड ये है कि अगर हमें सिर्फ़ लास्ट डिजिट चेक करना है, इससे भी हमारे कई सारे ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं। यानी चार ऑप्शन दे रखा है तो हो सकता है कुछ ऑप्शन में ये लिखा हो, जैसे मान लो लास्ट डिजिट इसमें से जो बचेगा, यानी टू बच रहा है यहाँ पे थ्री सेवन एट यानी इसमें से कोई भी जो है डिजिट अगर आ गई लास्ट में ऑप्शन दे दिया गया, जैसे सपोज़ करो कुछ भी दे दिया गया, मान लो ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स और टू थ्री टू ऐसे दे दिया गया तो हमें पता है कि ये तो बिल्कुल नहीं होने वाली, इसको तो हम फर्दर चेक करेंगे, लेकिन ये तो हम ऐसे ही देखते ही कट कर देंगे, क्यों? क्योंकि ये हमें पता है कि टू स्क्वायर के ला, यूनिट लास्ट डिजिट नहीं होती है, स्क्वायर करने पर किस कभी भी हमें टू नहीं मिलेगा, ठीक है? तो इसलिए ये तो ऐसे ही हम देखते ही कट कर देंगे। तो ये ऑप्शन एलिमिनेशन में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। तो ये समझ में आ गया होगा। अब इसी तरीके से और आगे अगर हम फर्दर देखें तो उसको और अच्छे से समझ पाएँगे आप लोग। N is equal to n square. यहाँ पे हम इसको फर्दर जानेंगे कि लास्ट वन डिजिट हम देख चुके हैं, जैसे टू थ्री सेवन एट नहीं होता है, वो अगर वो आ जाएगा स्क्वायर में तो हम ऐसे ही ऑप्शन को एलिमिनेट कर देंगे। लेकिन लास्ट टू डिजिट जान लेंगे तो ये और हेल्पफुल होगा हमारे लिए कि लास्ट टू डिजिट कौन कौन सी होंगी स्क्वायर में, परफेक्ट स्क्वायर में, और कौन सी नहीं होंगी, ठीक है। तो इसके लिए देखिए आप क्या करोगे, जैसे उस वही सेम, यानी आपको पता है लास्ट डिजिट क्या होता है, जीरो होगा या वन होगा, फोर फाइव सिक्स नाइन यही होगा ना, zero one four five six nine, इन्हीं में से कोई एक नंबर आएगा जो लास्ट डिजिट होगा। लेकिन लास्ट टू डिजिट में अगर हम कहें तो आप कह सकते हो डबल जीरो होगा, या तो डबल जीरो होना चाहिए लास्ट टू डिजिट, या सिक्सटीन होना चाहिए, या ट्वेंटी फोर होना चाहिए, थर्टी सिक्स होना चाहिए, ठीक है, या फिफ्टी सिक्स होना चाहिए, sixty four, eighty four, forty four. ये सब मैं बता रहा हूँ इवन नंबर्स के। इवन नंबर्स का अगर कोई स्क्वायर है तो ये इन्हीं में से कोई एक आ, जो लास्ट की टू डिजिट्स आएंगी इवन नंबर का अगर कोई स्क्वायर है, इसीलिए मैंने टू फोर एट को लिया है। तो मैं मान लेता हूँ जैसे इवन नंबर टू है तो टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, क्योंकि यहाँ पे देखो क्या है टू फोर एट, तो अगर टू से सबसे छोटी से छोटी वैल्यू कौन सी है टू, तो टू से अगर टू का स्क्वायर करने पे फोर, अगर मैं फोर ले लेता हूँ यहाँ पे सारे जैसे इवन नंबर ले लेता हूँ तो टू हो गया, फोर हो गया, ठीक है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्स हो गया, सिक्स का स्क्वायर आपका थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, और आपका एट हो गया तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि फोर से सारे के सारे नंबर डिविजिबल हैं। तो हम ये क्यों ये कह सकते हैं कि कोई भी जो नंबर होगा हमारा वो फोर के यानी फोर से वो डिविजिबल होगा। बात समझिए ध्यान से।
कि जो भी इवन नंबर का अगर कोई स्क्वायर है, इवन नंबर इसकी यूनिट डिजिट है, लास्ट की यूनिट डिजिट अगर इवन नंबर है, अगर उसका स्क्वायर कर रहे हैं तो इन्हीं में से कोई एक नंबर होगा और वो फोर से डिविजिबल होगा। जैसा कि आप इसमें सारे चेक कर सकते हैं कि फोर से डिविजिबल हो रहा है। तो फिर आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ट्वेल्व आपने क्यों नहीं लिखा, ट्वेल्व भी तो है, एट भी तो है, यानी जीरो एट लिख सकते थे, ट्वेंटी भी लिख सकते थे, तो नहीं लिख सकते थे। क्यों नहीं लिख सकते थे? तो हमें पता है कि देखो टू लास्ट में नहीं होता। अभी मैंने बताया लास्ट लास्ट जो हम नहीं लिख सकते ना, लास्ट डिजिट टू नहीं होगा, लास्ट डिजिट एट नहीं होगा, तो ये दोनों ऐसे कैंसिल आउट हो गए। लेकिन फिर भी एक डाउट आ जाता है माइंड में कि जीरो तो लास्ट डिजिट होता है, यहाँ पे मैंने लिख भी रखा है जीरो, इसमें भी देखो यहाँ पे लास्ट डिजिट में मैंने लिख रखा है कि जीरो लास्ट डिजिट होता है, तो फिर ये क्यों नहीं होगा? तो मैंने कहा क्या लास्ट टू डिजिट में डबल जीरो होना चाहिए। यहाँ पे ये टू जो फिर बाद में आ जाएगा ना, तो ये टू क्या होता है लास्ट में आता नहीं है, इस वजह से इसको हम नहीं रख सकते। तो लास्ट टू डिजिट जो होगा वो डबल जीरो होना चाहिए, सिंगल जीरो नहीं होना चाहिए, तभी वो परफेक्ट स्क्वायर होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि कोई भी नंबर आप सपोज करिए लिखिए, जैसे 120 मल्टीप्लाई बाय 120 करेंगे तो यहाँ पर दो जीरो आ गए ना, तो लास्ट में तो दो जीरो आने ही हैं, आने हैं। अगर स्क्वायर हो रहा है, क्यूब हो रहा होता तो थ्री जीरो आ जाते, सिंपल सी बात थी। तो यहाँ ये सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। फिर बात करते हैं फिर कौन कौन सी नहीं होगी। तो जैसे कि मैंने बताया कि आपका जैसे जीरो एट नहीं हो सकता, ठीक है, ट्वेल्व नहीं हो सकता, ट्वेंटी नहीं हो सकता, फोर्टीन नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि फोर फोर से डिवाइड ही नहीं है ये। फिर थर्टी फोर नहीं हो सकता लास्ट में, फिफ्टी फोर नहीं हो सकता लास्ट में, सेवेंटी फोर नहीं हो सकता लास्ट में, नाइन्टी फोर नहीं हो सकता लास्ट में, फोर्टी सिक्स नहीं हो सकता, ट्वेंटी सिक्स नहीं होता, ये सारे नहीं हो सकते हैं। ये सारे जो हैं लास्ट में डिजिट नहीं आएंगी। अब ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, आपको पता चल गया ना कि फोर से हम डिवाइड करके देख लेंगे। यहाँ ये तीन जो मेजर थे वो मैंने बता दिया कि जैसे एट, ट्वेल्व, ट्वेंटी, ऐसे कोई भी जैसे यूनिट डिजिट इसकी पता है कि हमें टू यूनिट डिजिट नहीं हो सकती स्क्वायर का, तो ये सारी चीजें यहाँ पर इसकी डिविजिबिलिटी इसी में काम आती है जब आप, आपको परफेक्ट स्क्वायर जानना होगा। इवन परफेक्ट स्क्वायर नहीं, परफेक्ट क्यूब में भी इसका हेल्प मिलेगा आपको, ठीक है। परफेक्ट क्यूब में भी आप इसको जान पाएंगे कि कैसे हम जान सकते हैं इसको कि मतलब आ, कौन सी डिजिट परफेक्ट क्यूब होगी, कौन सी डिजिट परफेक्ट क्यूब नहीं होगी, इससे थोड़ा बहुत आपको हेल्प मिल जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा ये लास्ट डिजिट जानना था तो यानी मैंने टू की पावर वन देख लिया, टू स्क्वायर देखा मैंने, यानी फोर से डिवाइड होना चाहिए टू का पावर, जैसे स्क्वायर की बात हो रही थी तो मैंने क्या देखा टू टू पावर टू, ठीक है। मैंने लास्ट टू डिजिट देखी कि हाँ स्क्वायर में अगर ये नंबर है तो इट मीन्स वो परफेक्ट स्क्वायर होगा, अदरवाइज वो नहीं होगा। ये लास्ट टू डिजिट मैंने चेक कर लिया तो इससे मुझे थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगी। आगे देखते हैं हम, जैसे क्यूब में, परफेक्ट क्यूब में हम देखें तो परफेक्ट क्यूब के लिए हम क्या करेंगे, वही ये तो पता है एन क्यूब में जो होता है, यानी अगर हम बात करें एन क्यूब की तो एन क्यूब में सारे के सारे डिजिट आ जाएंगे। जैसे कि आप चेक करना चाहो तो चेक कर सकते हो, जैसे जीरो का क्यूब आपका जीरो ही होगा, ठीक है। वन का क्यूब क्या होगा, वन होगा। टू का क्यूब एट होता है तो टू का क्यूब क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। थ्री का क्यूब क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन, यानी लास्ट में सेवन आ गया, ठीक है। फोर का क्यूब जो अगर बात करें तो सिक्सटी फोर होता है।
फाइव की क्यूब की बात करें तो लास्ट में फाइव ही आएगा। सिक्स की क्यूब की बात करेंगे तो लास्ट में सिक्स आएगा। सेवन की क्यूब की बात करें तो क्या आ जाएगा? थ्री आ जाएगा। और एट के क्यूब की बात करेंगे तो टू आ जाएगा, ठीक है? क्योंकि एट एट जा सिक्सटी फोर सिक्सटी फोर एट जा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व होता है। और नाइन की क्यूब की बात करेंगे तो लास्ट में नाइन आ जाएगा। तो यहाँ पे सारे डिजिट्स आ जाते हैं, यानी कि ये आप यहाँ पे ऐसे एलिमिनेट नहीं कर सकते कि लास्ट में ये नहीं आएगा। देखो यहाँ पे ज़ीरो भी है, वन भी है, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, यानी टेन डिजिट्स हमारे यूज़ हो रहे हैं। यानी ये तो आप एलिमिनेट नहीं कर सकते देखते ही। तो हम क्या करेंगे, लास्ट की डिजिट्स हम जैसे जाने तो हमें पता है कि कोई भी नंबर अगर हम लेंगे तो जैसे कोई भी नंबर अगर हम ले लेते हैं तो उसकी थ्री डिजिट्स आपकी क्या होनी चाहिए, लास्ट की थ्री डिजिट एट से डिवाइड होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि टू पावर क्यूब लगा हुआ है, तो ये हमें पता है कि ये क्यूब है, तो यानी लास्ट की थ्री डिजिट एट से डिवाइड होनी चाहिए। ये मैंने बताया है टू क्यूब। तो यहाँ पे हम चेक कर लेंगे। देखिए अगर मैंने सपोज करिए जैसे वन सेवन टू एट आपको पता है कि ये ट्वेल्व का क्यूब होता है, ट्वेल्व का क्यूब होता है, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट की थ्री डिजिट देख लीजिए, डिवाइड हो रही है, बिल्कुल हो रही है, एट नाइन जा एट वन जा, ठीक है। दूसरा नंबर ले लेते हैं फोर जीरो नाइन सिक्स, इसको मैं देखूँ कि ये डिवाइड होगा कि नहीं होगा, तो बिल्कुल हो जाएगा, ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स, यानी लास्ट की थ्री डिजिट देखेंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि अगर लास्ट डिजिट देखना है यानी स्क्वायर में, तो हम देख सकते हैं, उसको भी मैंने बता दिया, लास्ट टू डिजिट भी मैंने बता दिया, और लास्ट थ्री डिजिट देखना है तो उसको चेक करने के लिए एट से करना पड़ेगा, लास्ट टू डिजिट देखने के लिए आपको फोर से डिवाइड करके देखना पड़ेगा। वो मैंने कंडीशन बहुत अच्छे से समझा दी, आई होप समझ में आ भी गया होगा। और इससे रिलेटेड हम आगे क्वेश्चंस करेंगे, फिलहाल अभी हम यहाँ पे सिर्फ कॉन्सेप्ट थोड़ा थोड़ा एग्जाम्पल बता रहे हैं आपको, फिर आए हुए क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं वो क्वेश्चन भी मैं कराऊंगा आप लोगों को। फिर आते हैं important fact about zero and one. अब देखो जीरो आपको पता है कि zero is divisible by all numbers except zero. Zero सबसे डिवाइड हो जाता है, सिर्फ जीरो से नहीं होगा, यानी खुद से नहीं होगा। यहाँ पे एक चीज और सोचने वाली बात है, देखो कब नॉट डिफाइन होता है, कब हम लिखते हैं नॉट डिफाइंड यानी इनडेफिनिट, ठीक है, इनडेफिनिट, और कब हम लिखते हैं इनफाइनाइट, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है कि कब हम नॉट डिफाइन लिखेंगे, कब हम इन इनफाइनाइट लिखेंगे। तो हमें देखो पता है कि नॉट डिफाइंड इनफाइनाइट, अच्छा इसको हम कहते क्या है, यानी जो डिफाइन ना हो सके, इनडेफिनिट जो अनिश्चित हो, इनफाइनाइट का हिंदी क्या होती है, अनंत होती है, ठीक है, अनंत हो। तो देखो हमें, देखो अगर मैं कोई भी नंबर जैसे मान लो सपोज करिए मैं जीरो फाइव से इसको डिवाइड कर रहा हूँ, तो आपको पता है ये फाइव जीरो या जीरो हो जाएगा, यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जीरो से मल्टीप्लाई हो गया। अगर मैं यहाँ पे जीरो डिवाइड बाय जीरो लिख दूँ ज़ीरो डिवाइड बाय ज़ीरो लिख दूँ तो क्या आप बता सकते हो? नहीं बता सकते, क्योंकि ज़ीरो वन जा ज़ीरो भी हो जाएगा, ज़ीरो टू जा भी ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो थ्री जा भी हो जाएगा, ज़ीरो फोर जा भी हो जाएगा। मतलब आप किसी से भी मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो ही आएगा, तो ये तो सबसे डिवाइड हो रहा है, तो इसलिए इसको हम नॉट डिफाइन बोलेंगे, यानी हमें ये इसमें डिफाइन नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर मैं ये कह दूँ कि zero five divide by zero कर दूँ, तो ये ऐसी कोई हमें नहीं पता, इस ऐसी कोई बहुत बड़ी वैल्यू होगी जो इसको डिवाइड कर रही होगी, तो इसलिए हम इसको इनफाइनाइट बोलते हैं, ठीक है, इसीलिए हम इसको इनफाइनाइट बोलते हैं। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा कि जीरो का मतलब क्या है, जीरो कैसे का, जीरो के से रिलेटेड मैंने कुछ फैक्ट बता दिए आपको। वन आपको पता है कि वन किससे डिवाइड होता है, सिर्फ आ, किसी वन ही जो वन आपको पता है कि वन किससे डिवाइड होता है, वन तो सिर्फ वन से ही होगा, बाकी किसी नंबर से नहीं होता है। तो वन के लिए बस सिर्फ इतना ही है, जैसे कोई भी नंबर आप लिखो, जैसे वन को फाइव से डिवाइड करोगे नहीं होगा, लेकिन आ, वन को वन से करोगे हो जाएगा। वन सा, सारे नंबर को डिवाइड कर सकता है, ये भी आपको पता होगा। जैसे थर्टी सेवन को डिवाइड करना है तब भी हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स को डिवाइड करना है तब भी हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं हम बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे, divisibility of three and nine. इससे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन बनते हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन, अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं इससे रिलेटेड एग्जाम में। इस, इससे related three nine and eleven, nine and eleven exam का फेवरेट नंबर है, बहुत इससे क्वेश्चन बनाए जाते हैं। मैं इस पर बहुत सारे क्वेश्चन कराऊंगा भी आपको, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो एसएससी में भी पूछे गए हैं, यूपीएसआई में भी पूछे गए हैं, आरआरबी में भी पूछे गए हैं, बहुत जगह पे इसका क्वेश्चन ट्रेंड है पूरा इस नाइन इलेवन की क्वेश्चन का, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम जान लेते हैं कि एक्चुअली ये होता क्या है, इसको हम कैसे जानेंगे, मतलब ये थ्री एंड नाइन का जो कॉन्सेप्ट है यानी डिविजिबिलिटी हम सीखेंगे कैसे। तो एक तो सिंपल सा ये बता दिया जाता है आप लोगों को कि हाँ, यानी कोई भी नंबर है four six eight three two ऐसे है, तो इनके नंबर को हम प्लस करते हैं और फिर हम जैसे अगर थ्री की डिविजिबिलिटी देख रहे हैं, थ्री और नाइन की सेम ही होती है, तो हम थ्री से डिवाइड कर देते हैं। ये चीज़ आपको बताई जाती है, लेकिन ये क्यों होती है ये नहीं बताई जाती है, ठीक है। पहले चलो हम यही बता देते हैं। तो इसको आप पहले प्लस करोगे तो फोर सिक्स, देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, four six ten, ten eight eighteen, eighteen three twenty one और प्लस टू ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री बाय थ्री, ठीक है। तो ये आपको पता है कि ये नहीं डिवाइड हो रहा है, मतलब ये नंबर जो है four six eight three two जो लिखा हुआ है, ये नंबर डिवाइड नहीं होगा थ्री से, ये चीज़ हमें क्लियर हो गई। अब लेकिन हमें ये भी करने की जरूरत नहीं है, प्लस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है, जैसे सपोज करिए इसको हम फॉर एग्जांपल थोड़ा सा और बेसिक तरीके से बताएं तो मैं ये लिख सकता हूँ, जैसे छोटा सा नंबर लेते हैं फोर फोर्टी सिक्स को, तो अगर मैं लिखूँ फोर प्लस सिक्स, हमें पता है कि जब इसको हम स्प्लिट भी कर सकते हैं, मतलब four by three plus six by three लिख सकते हैं, इट मीन्स कि इसको हम अलग अलग करके लिख सकते हैं, यानी हम ये अगर हर एक को डिवाइड करते चले, मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि जैसे मैं यहाँ पे ये नंबर लिखा था, जैसे four plus six plus eight plus three plus two, तो इनमें से अगर हम किसी का सम नाइन या थ्री के डिविजिबिलिटी में पा जाते हैं तो उनको कट करते हुए चल सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ मेरे कहने का मतलब, जैसे सिक्स ऑलरेडी कट जाएगा थ्री से, और यहाँ पे एट फोर ट्वेल्व हो जाएगा, ये भी थ्री से कट जाएगा, तो हमें ये चेक करने की जरूरत नहीं है, ये पूरे सम करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लास्ट में मैंने देखा टू, टू से डिवाइड नहीं होगा तो इट मीन्स ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा। ये चीज़ कहाँ से आएगी कि सबको डिवाइड करना होता है थ्री से, तो ये यहीं से कॉन्सेप्ट निकल के आता है कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना कि four by three plus six by three ऐसे करके कर सकते हैं, आंसर वही आएगा। फोर प्लस सिक्स करके देख लीजिए टेन, टेन बाई थ्री मतलब थ्री होल वन बाई थ्री, और यहाँ पर भी करके आप देखेंगे तो ये जैसे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो देखिए four by three plus two और थ्री टू जा six plus four by ten by three, तो यहाँ भी आ रहा है। तो ये सारी चीज़ें वहीं से आती हैं। इसमें और जैसे बहुत सारे अब क्वेश्चन, जैसे अब कोई और बड़ा नंबर अगर हम ले लें तो हम जैसे अभी यहाँ पे लिख दें कि four five six eight three two nine six four ऐसे करके कोई इतना बड़ा, हालांकि इतना बड़ा नंबर आएगा नहीं, मैं सिर्फ आपको बताने के लिए, दिखाने के लिए बता रहा हूँ। जैसे यहाँ पे अभी इसको हमें ऐड करने की जरूरत नहीं कि इतने बड़े नंबर को हम ऐड करके फिर थ्री से डिवाइड करें, तो ये तो फिर बहुत टफ काम हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे five plus four nine cut कर दिया, ये कैंसिल आउट हो गया सिक्स, क्योंकि थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, ये सारे नंबर अपने आप कट गए। एट प्लस वन नाइन ये भी कट गया, लास्ट में टू बच गया। इट मीन्स कि ये थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। ये इतना बड़ा नंबर लिखा था मैंने, ऐसे ही देखो कट करके बता दिया कि ये थ्री से डिविजिबल नहीं होगा। सेम कॉन्सेप्ट नाइन के लिए भी होता है। नाइन के लिए भी हम ये चीज़ अगर चेक कर देंगे तो यही नंबर अगर मैं लिखूं तो सेम वही करते हैं, four five six eight three two nine six one, और जो नाइन से डिवाइड हो जाएगा वो तो थ्री से हो ही जाएगा क्योंकि वो उसके डिविजिबिलिटी में आता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी सेम वही है कि प्लस करके नाइन से डिवाइड करना है, लेकिन हम क्यों करें प्लस, हम ऐसे ही कर लेंगे। देखिए जैसे ये नाइन हो जाएगा आपका, six plus three nine, nine one जा नाइन, ये भी कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे मैं कुछ कर सकता हूँ, यहाँ पर देखिए देखिए six plus two plus one, यानी ये भी नाइन कैंसिल आउट हो गया। फिर क्या बचेगा, eight plus four twelve, twelve plus five seventeen, यानी सेवनटीन बचा, और नाइन से ये डिवाइड नहीं होगा, इट मीन्स ये नंबर नाइन से भी डिवाइड नहीं होगा। तो ये सारी चीजें हैं, लेकिन ये आया कहाँ से, तो इसको जैसे एक्चुअली क्या है, जैसे मैं कोई एक नंबर ले लेता हूँ समझाने के लिए, मैंने नंबर जैसे सपोज करिए एक्स वाई ले लिया, ठीक है, एक्स वाई को एक नंबर ले लिया, और इसको मैं क्या करूंगा कि जैसे हमें पता है एक्स वाई को हम क्या लिख सकते हैं, कोई जैसे टू डिजिट नंबर लिखा होगा तो टू डिजिट है तो टेन एक्स प्लस वाई हम लिख सकते हैं, टेन एक्स प्लस वाई लिख सकते हैं कि नहीं। क्यों लिखते हैं इसको, क्योंकि जैसे कोई भी नंबर मैं लिखूंगा तो ये यूनिट प्लेस पे होता है, ये टेंथ प्लेस पे होता है, तो हम इसको ऐसे ही लिखेंगे ना, टेंथ प्लेस पे तो टेन इंटू, यानी प्लेस वैल्यू इसकी कितनी है, टेंथ है, यानी थर्टी है, और प्लस टू ये यूनिट टू वन जा टू, तो ये ऐड करोगे तभी तो थर्टी टू आएगा, इसीलिए टेन एक्स प्लस वाई लिखा जाता है। तो इसको मैं ये भी तो लिख सकता हूँ nine x plus x plus y, ठीक है, nine x plus x plus y मैं लिख सकता हूँ। तो देखो कोई भी नंबर किसी, कोई भी यही नाइन ही नहीं, कोई भी नंबर अगर उस नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है, सपोज करिए जैसे four multiply by six multiply by three, अब इसमें से मैं आपसे पूछूँ कि क्या ये फोर से डिवाइड होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि ये फोर से मल्टीप्लाई हो रहा है। सिक्स से होगा, बिल्कुल होगा, थ्री से होगा, बिल्कुल होगा। तो ये सारी चीजें यहाँ से हमें पता चल जाती हैं। इट मीन्स हम ये कह सकते हैं जो नाइन एक्स होगा ये तो डेफिनेटली डिवाइड हो रहा होगा। अब मतलब हमें एक्स प्लस वाई को ही डिवाइड कराना है, तो एक्स प्लस वाई कुछ ऐसा नंबर हो जो नाइन से डिवाइड हो जाए, ठीक है। तो या तो वो एक्स प्लस वाई क्या होगा, या तो वो खुद नाइन हो और या नाइन के मल्टीपल्स में हो, तभी तो डिवाइड होगा, नाइन के मल्टीप्लाई में आता हो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नाइन को हम लिख देते हैं एक्स प्लस वाई को, तो यही से ये कॉन्सेप्ट निकल के, तो चाहे थ्री के लिए हो या नाइन के लिए हो, दोनों के लिए एप्लीकेबल हो जाएगा, क्योंकि जब नाइन से डिवाइड हो रहा है तो थ्री के, थ्री से तो अपने आप डिवाइड हो ही जाएगा। तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई, यानी कोई ऐसा नंबर होना चाहिए या तो वो खुद नाइन हो या नाइन के मल्टीप्लाई में आता हो। तो इसलिए हम इसी यहीं से ये निकल के आता है कि हम प्लस करने पर जो कि कोई भी वैल्यू हो वो नाइन से डिवाइड होनी चाहिए या थ्री से डिवाइड होनी चाहिए। हम यही नहीं थ्री डिजिट में जाएं, जैसे अगर कोई नंबर होगा थ्री डिजिट तो एक्स वाई जेड होगा, तो इट मीन्स उसको अगर हम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, hundred x plus ten y plus z, ठीक है। इट मीन्स अगर हम इसको क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी नाइन एक्स, ठीक है, प्लस, जैसे इसको पहले मैं ऐसे ब्रेक कर दूं तो ninety nine x plus x plus nine y plus y plus z लिख सकता हूँ। फिर ये एक साथ अगर मैं कर दूं इसको तो मैं ये लिख सकता हूँ ninety nine x plus nine y plus x plus y plus z, ठीक है। फिर मैं इसको फर्दर अगर करूँ नाइन्टी नाइन, नाइन यहाँ से कॉमन ले लूँगा तो ये क्या हो जाएगा, इलेवन एक्स प्लस वाई और plus x plus y plus z. तो फिर से वही आ गया। अब नाइन इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, इट मीन्स ये नंबर तो डेफिनेटली डिवाइड हो रहा है, ठीक है, नाइन इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, ये डिवाइड हो जाएगा नाइन से। मैटर यहाँ पे आके फंस गया फिर से x plus y plus z, ऐसा कोई नंबर होना चाहिए जो नाइन से डिवाइड हो, तो क्या हो, या तो वो खुद नाइन हो या नाइन के मल्टीप्लाई में हो। तो यहीं से ये कॉन्सेप्ट निकल के आया प्लस करने का, ठीक है। तो ये आई होप ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो देखते हैं। तो उससे पहले हम आप लोगों को थोड़ा सा बता दें कि जैसे क्वेश्चन जैसे प्राइम नंबर से रिलेटेड क्या कैसे बनते हैं, तो प्राइम नंबर से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि जैसे सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, ऑप्शन दे देंगे आपको, ये क्वेश्चन मतलब पूछा जा चुका है जीरो वन टू थ्री। अब सबसे छोटी अभाज्य संख्या यानी सबसे छोटी प्राइम नंबर कौन से है, तो आपको बता रखा है उस दिन कि स्मॉलेस्ट इवन प्राइम नंबर होता है, ठीक है। ये भी पूछा जा सकता था या ये सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या, तब भी यही आंसर होता है, ठीक है, दोनों केस में आंसर यही होता है। और जैसे मैंने अभी जो फार्मूला बताया कि जैसे जान सकते हो कि n is square is greater than equal to m, यानी x square is greater than equal to m, तो यहाँ पे आप इससे भी निकाल सकते थे। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि 70 से छोटी अभाज्य संख्याएं कितनी होंगी, तो ये आप नॉर्मल ये करके निकाल सकते हो कि आप पूरा लिखते चले जाओ, आराम से इसको बता सकते हो। कोई एक नंबर होता कि 70 क्या एक अभाज्य संख्या है या नहीं है, तो यहाँ से आप जान सकते थे 70 क्या एक अभाज्य संख्या है, तो आप देखोगे ये एट नाइन का स्क्वायर करोगे, nine square is greater than seventy one, seventy, ठीक है। अब इससे पहले कितने नंबर पड़ते हैं, टू थ्री, ठीक है, फाइव सेवन, नाइन से पहले इतने सेवन फैक्टर पड़ते हैं, यानी टू थ्री फाइव सेवन। देखो ये सेवन से भी डिवाइड हो जाएगा, फाइव से भी हो जाएगा, टू से भी हो जाएगा, तो इट मीन्स ये प्राइम नंबर नहीं है, यानी अभाज्य संख्या नहीं है। तो इस टाइप के क्वेश्चन प्राइम नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। और अगर आपसे ये पूछ, जैसे वर्ग के लिए, जैसे स्क्वायर के लिए पूछ लिया जाता है, तो जैसे एक क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, उसमें कुछ इस टाइप के क्वेश्चन थे कि जैसे पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी प्राकृतिक संख्या का वर्ग नहीं हो सकती। उसमें ऑप्शन रहेगा seven five six two five, B option है three zero nine seven six, C option है, सी ऑप्शन आपका twenty nine thousand five hundred sixty one and D option आपका रहेगा fourteen thousand one four three six four two, ये नंबर दे रखा है। अब आप देखते ही इस क्वेश्चन का आंसर टिक कर सकते थे अगर आपको पता होगा कि मैंने जो divisibility rule पढ़ाया है, जो पढ़ा रहे हैं, तो उसको आप देखेंगे तो उससे आप तुरंत इसका आंसर टिक कर देंगे कि हाँ ये नहीं होगी, यही इसका आंसर हो जाएगा। क्योंकि हमने अभी बताया कि लास्ट की डिजिट ना तो टू हो सकती है, ना थ्री, ना सेवन, ना एट, इनमें से कोई भी नंबर अगर लास्ट में आ जाएगा तो ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएगा। यहाँ तो यही पूछा ही है कि कौन सा नहीं होगा, तो ये नहीं होगा। फिर जैसे अभी मैंने बताया है कि फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव जैसे करने पे, यानी ये स्क्वायर पे बैठेगा, यानी स्क्वायर यानी लास्ट की टू डिजिट ट्वेंटी फाइव आएगी। कोई भी आप स्क्वायर कर लो, कोई कितना भी बड़ा से बड़ा स्क्वायर कर लीजिए, लास्ट में ट्वेंटी फाइव आएगा। फाइव अगर उसमें लास्ट लास्ट की अगर unit digit फाइव है तो ठीक है। और फिर मैंने ये भी बताया था कि अगर सिक्स आ रहा है, सिक्स मतलब कि कोई इवन नंबर से हो रहा है, ठीक है, इवन नंबर से उसके unit digit इवन नंबर है, उसका स्क्वायर किया जा रहा है, तो यहाँ पे ये भी चेक हो जाएगा। देखो ये फोर से डिवाइड हो रहा है, ठीक है, तो ये फोर से डिवाइड हो रहा है, इट मीन्स ये भी स्क्वायर हो जाएगा। तो ऐसे आप चेक कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब हम फिलहाल क्वेश्चन पे आते हैं, इसके थ्री और नाइन की divisibility से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन देखिए, जैसे क्या है कि the least number which must be added to six seven zero nine, यानी पूछा गया है कि सिक्स सेवन जीरो नाइन में हम ऐसा कौन सा नंबर इसमें ऐड करें जो ये कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए नाइन से। तो हम देखें, हमें पता है क्या करेंगे। देखो इसको सबको प्लस करना होता है, नाइन तो अपने आप में कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ सिक्स प्लस सेवन थर्टीन है, थर्टीन है। अब हमें पता है कि हम इसमें कौन सी छोटी से छोटी वैल्यू जो ऐड करें जो कि ये नाइन से डिवाइड हो जाए, तो प्लस फाइव कर लेंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि 18 सबसे ऐड करने की बात की गई है। अगर माइनस करने की बात पूछा होता उसने तो मैं बता देता कि माइनस फोर कर दीजिए, तो इसका आंसर फोर हो जाता, ठीक। लेकिन यहाँ पर ऐड करने के लिए कहा गया तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो ये आप जान सकते हो, इस टाइप के, इस टाइप से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आते हैं। और जैसे इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि जैसे कोई नंबर दे दिया गया six seven one स्टार लगा दिया गया फोर एट थ्री और पूछा गया क्या ये ये नौ से बताया गया कि नाइन से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अब इसको अब हमें बताना है इसका आंसर कि यहाँ पे जो स्टार लगा है इस स्टार पे कौन सी ऐसी वैल्यू आएगी जो ये कम्प्लीटली नाइन से डिवाइड करेगी। तो देखिए फिर से वही एट प्लस वन नाइन ये cancel out, six plus three nine cancel out, यहाँ सेवन प्लस फोर और प्लस ये स्टार बचा है। तो देखिए हमें पता है सेवन प्लस फोर क्या है, इलेवन, और हमें ऐड करना है, तो ऐड करना है तो क्या कौन सी ऐसी वैल्यू होगी, सेवन ऐसी वैल्यू होगी जो ऐड करने पर इसको कम्प्लीटली डिवाइड करेगी। तो ये आंसर क्या आ जाएगा, स्टार की वैल्यू क्या है वो सेवन है। तो इस टाइप से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं और भी बहुत सारे क्वेश्चन कराए जाएंगे। फिलहाल नाइन से रिलेटेड तो बहुत सारे फैक्ट हैं, उसको भी मैं बता दे रहा हूँ अभी, जो कि आपको मेंसुरेशन वगैरह सब जगह पे यूज होगा। तो देखिए कभी भी अगर कोई भी नंबर है, ठीक है, अगर हम उसमें कोई भी नंबर जैसे सपोज करिए मैंने लिख दिया 18 मल्टीप्लाई बाय 9, 18 मल्टीप्लाई बाय 9 या 360 मल्टीप्लाई बाय 369 मल्टीप्लाई बाय 9, कुछ भी लिख दें, 50 मल्टीप्लाई बाय 9, तो कितना भी बड़े से बड़ा, कितना भी बड़े से बड़ा नंबर क्यों ना हो, अगर उसको हम 9 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसके जो रिजल्ट होंगे यानी इसका जो प्रोडक्ट होगा उसका भी प्रोडक्ट जो आएगा वो 9 आएगा। ये आपको ऑप्शन एलिमिनेट करने में बहुत हेल्प करेगा। जब ऑप्शन से रिलेटेड क्वेश्चन जब आप, जब आपको पता है कि हाँ इसमें 9 मल्टीप्लाई हो रहा है तो सीधा आप ऑप्शन में जाइए, चेक करिए और टक, टिक कर दीजिए, जो अगर ऑप्शन मतलब इसका प्रोडक्ट जो आएगा वो 9 आएगा। जैसे एटीन नाइन या कितना होता है तो आपको होगे 162 होता है। अब इसको ऐड कर लीजिए, वन प्लस सिक्स सेवन और सेवन प्लस टू नाइन, ठीक है। फिफ्टीन नाइन या कितना होता है आप कहोगे फोर हंड्रेड फिफ्टी होता है, फोर प्लस फाइव नाइन, इसको भी आप कर सकते हो। इसको अगर करना हो तो three hundred seventy minus one करके आप करिए। तो जब इसको three hundred seventy minus one करेंगे, मल्टीप्लाई बाय नाइन करेंगे, तो इसका जो आंसर आएगा वो, वो आएगा थ्री थ्री टू वन, ठीक है। आप इसको करके देख सकते हैं, थ्री थ्री टू वन आएगा। अब इसको भी ऐड देख लीजिए, प्रोडक्ट इसका जो सम है three plus three six, six plus two eight, eight plus one nine. तो कोई भी नंबर कितना भी बड़े से बड़ा नंबर अगर उसमें नाइन मल्टीप्लाई हो गया तो इट मीन्स ये कंफर्म है कि जो वैल्यू आएगी वो आपकी हमेशा जो रिजल्ट आएगा उसका वो नाइन ही आएगा, उसका सम जो टोटल होगा वो नाइन होगा। ये चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए यहाँ से। फिर एक और चीज़ मैं बात बता दूँ आपको, जैसे कि देखिए कि अगर कोई ऐसे कोई बड़ा से बड़ा नंबर दे दिया गया, जैसे मल्टीप्लाई में आ जाता है कई कई बार, तो ये भी कॉन्सेप्ट आप सीख लीजिए। जैसे 345 मैंने लिख दिया, मल्टीप्लाई बाय 200 मल्टीप्लाई 454 मल्टीप्लाई बाय 356, ऐसे बहुत सारे नंबर अगर कोई भी लिखा हुआ हो, जैसे सिंप्लीफिकेशन में इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं मल्टीप्लाई से रिलेटेड, तो वहाँ पर आपको ऑप्शन, अगर ऑप्शन दे रखा है, और जाहिर सी बात है कंपटीशन के पेपर में हर एक में चार ऑप्शन, चार ऑप्शन गिवन रहेंगे, बैंकिंग को छोड़ के उसमें फाइव ऑप्शन होते हैं, बाकी चार ऑप्शन आपको गिवन रहेंगे, तो वहाँ पे आप टिक कर सकते हो बिना इसको सॉल्व किए। कैसे? अब यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे three four five multiply by two five four multiply by three five six लिखा हुआ है। देखो इसको मैंने कैलकुलेट कर लिया है फिलहाल कैलकुलेटर के उससे, thirty one one nine six two eight zero, ये इसका आंसर है। लेकिन आप कैसे चेक कर सकते हो, इसको सिर्फ इतना कर सकते हो, ठीक है। जैसे इसको अगर हम ऐड करें तो देखिए यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, five plus four, four nine और nine plus three twelve, twelve मतलब ये ट्वेल्व हो गया, टू प्लस वन थ्री आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पर आप देखिए फाइव प्लस फोर नाइन और नाइन प्लस टू इलेवन, तो यहाँ पे टू आ गया, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। और यहाँ पे देखिए six plus five eleven, eleven plus three fourteen, fourteen में फोर प्लस वन फाइव, तो थ्री टू जा सिक्स और सिक्स फाइव जा थर्टी, मतलब थ्री प्लस जीरो आंसर थ्री आएगा। यानी यहाँ पे इसका भी जो सम होगा वो थ्री ही होगा। आप चेक कर सकते हैं, देखिए जैसे आपको पता है ये नाइन कैंसिल आउट कर दीजिए, नाइन से वही सारी चीज़ें हैं, एट प्लस वन नाइन ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, six two eight one nine ये भी कैंसिल आउट हो गया, देखो यहाँ पे भी थ्री बचा। तो ये आप इससे रिलेट कर सकते हो। इस तरीके से अगर कोई आता है ऑप्शन आप देखिए उसको नाइन नाइन सारे उसमें एलिमिनेट कर दीजिए और देखिए जो बचेगी वैल्यू वो यही बचेगी, ठीक है। तो इसका प्रोडक्ट क्या हुआ, इसी के इक्वल होगा, हमेशा हमेशा इक्वल होगा। एक मेथड इसमें और जान सकते हो, जैसे कि मान लो लिखा हो फोर फाइव सिक्स, ठीक है। अब इसमें अगर मैं नाइन ऐड कर दूं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका आंसर देखो ये जो इसका प्रोडक्ट होगा वो सिक्स ही आएगा, मतलब जो इसका जो रिमाइंडर बचेगा यानी जो इसका सम जिसको हम कहते हैं वो सिक्स ही बचेगा। देखिए जैसे फाइव प्लस फोर नाइन और ये नाइन, मतलब इसका सिक्स ही आएगा। यानी हमें पूरा सब कुछ करने की जरूरत नहीं है, हम लास्ट में देख लेंगे, यानी इसमें नाइन है तो ये हम उसको कैंसिल आउट कर सकते हैं, इसको हम ऐड करने की जरूरत नहीं है। सपोज करिए जैसे माने मान लो टू नाइन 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 ऐसे लिख दिया कई सारे, तो हमें इस नाइन को चेक करने की जरूरत नहीं है, सीधा हम इस टू को हम यहाँ पे जैसे इसमें आ जाए ऐसे कई सारे क्वेश्चन आ जाए तो आप डायरेक्ट यहाँ पे टू से कर सकते हो इसको कि मतलब हाँ इसका जो सम होगा वो टू ही होगा, फिर उसको आप ऑप्शन में चेक कर लोगे तो आंसर उसमें मिल जाएगा, ठीक है। अब ये क्यों होता है कि हाँ ये नाइन नाइन इसको हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, इससे क्यों फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें पता है कि हम क्या करते हैं नाइन नाइन से कट करते चले जा रहे हैं, तो इसलिए लास्ट में जो बचेगा जो नाइन के से प्लस में होगा वो तो सारे डिवाइड ही हो जाएंगे, बचेंगे जो आ, जो नाइन से छोटे नंबर होंगे वही सारे बचेंगे, तो बस यही है, ठीक है। ये चीज़ होती है इसलिए इसको किया जाता है। अब इससे रिलेटेड अगर जैसे सम अगर कोई लिख लिया जाए तो हम जैसे लिख सकते हैं कि eight seven five six multiply by three six three six multiply by two four five six, ऐसे मैंने कोई नंबर लिख लिया। अब हमने देखा कि यहाँ पर देखो six plus three nine, six plus three nine, ये नाइन है, यानी इनका जो सम आ रहा है वो नाइन आ रहा है, ठीक है। इस ऐसे मैंने चेक कर लिया, इसका जो सम आ रहा है वो नाइन आ रहा है, तो हमें ये पूरा करने की जरूरत ही नहीं है, इस पूरे पूरे को करने की जरूरत नहीं है, यानी इसका जो भी सम आएगा यानी जो इसका प्रोडक्ट आएगा उसका भी जो सम होगा वो नाइन ही होगा। तो ये ऑप्शन से आप चेक कर सकते हो। इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन कराएंगे तो और आसानी से समझ में आएगा जब मैं इसके एग्जांपल वो उसको एलिमिनेट यानी उसको अप्लाई करके दिखाऊंगा, जब ऑप्शन से इसको एलिमिनेट कराऊंगा, ऑप्शन एलिमिनेट कराऊंगा इससे, तो आप और अच्छे से इसको समझ पाएंगे। ये यहीं पे नहीं, number system में नहीं यूज होने वाला, ये आपका मेंसुरेशन में काफ़ी हेल्प करता है, मेंसुरेशन में भी हेल्प करेगा ये, ठीक है। बहुत बहुत सी जगह पे इसको यूज किया जाएगा। चलिए फिलहाल हम नेक्स्ट फर्दर चलते हैं।
तो जैसे कि देख सकते हैं डिविजिबिलिटी बाय सिक्स अब सिक्स की डिविजिबिलिटी आपको कैसे पता चले? तो उसके लिए देखो क्या करना है। आप इसके पहले फैक्टर कर लीजिए। यही नहीं है, कई सारे मतलब ऐसे आप कई सारे डिविजिबिलिटी आप जान सकते हो, जैसे कि मैं अभी सिखाऊँगा आपको। जैसे सिक्स के फैक्टर करिए तो क्या आएगा? One multiply by six, two multiply by three, और यानी अगर मैं ये लिखूं और सिक्स मल्टीप्लाई बाय वन, यानी ये फिर से रिपीट हो गया तो मतलब ये चार इसके फैक्टर होंगे, वन, टू, थ्री, सिक्स। तो यहाँ पे हमें हमें पता है, देखो ये इसके साथ जैसे मल्टीप्लाई करके आ रहा है, यानी नंबर तो ये यहाँ पे जो होना चाहिए वो को प्राइम फैक्टर होना चाहिए। मेरे कहने का मतलब है कुछ ऐसे नंबर होने चाहिए जो को प्राइम फैक्टर हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए टू और थ्री को प्राइम फैक्टर है, इसलिए ये जो हो जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि कोई ऐसा नंबर जो टू से डिवाइड हो रहा हो, थ्री से भी डिवाइड हो रहा हो, ठीक है, टू से डिवाइड हो रहा हो, थ्री से डिवाइड हो रहा है, वो डेफिनेटली सिक्स से डिवाइड होगा। अब ऐसे किसी भी नंबर का आप जान सकते हैं। सपोज करिए जैसे ट्वेल्व का जानना है, अब ट्वेल्व के आपको पता है वन मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व होता है, टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स होता है, थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर होता है, सिक्स, और फिर से आप मल्टीप्लाई करोगे तो फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री यानी रिपीट होने लगा। तो हमें पता है ये वन ट्वेल्व आपस में डिवाइड हो जाएँगे, टू सिक्स भी आपस में डिवाइड हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर, तो मतलब कोई भी ऐसा नंबर जो थ्री से डिवाइड हो और फोर से, दोनों से डिवाइड होगा, वो ट्वेल्व से डेफिनेटली डिवाइड होगा, ठीक है। कोई भी नंबर आप जान सकते हो, ठीक है, कोई यही नहीं है, आप कितने भी बड़े से बड़े नंबर इससे कर सकते हो, बस हाँ को प्राइम होना कंपलसरी है। तो ये डिविजिबिलिटी सिक्स के लिए बस इतना ही है कि सिक्स में इसी तरीके और इससे रिलेटेड कोई खास क्वेश्चन नहीं आते हैं, बहुत कम ही पूछे जाएँगे। बहुत अगर ये क्वेश्चन पूछा गया तो इजी ही होगा कि जैसे अगर मान लो ऐसे पूछ लिया गया four six three nine eight और आपसे पूछा गया कि हाँ ये सिक्स से डिवाइड होगा कि नहीं, तो आपको पता है लास्ट में एट है, तो इट मीन्स ये टू से तो डिवाइड हो रहा है, यानी एक इसने डिफिनीशन क्वालिफाई कर ली। अब हमें चेक करना है कि ये थ्री से डिवाइड हो रहा है कि नहीं, तो देखिए ये नाइन डिवाइड हो जाएगा, six plus three nine divide हो जाएगा, वो एट फोर ट्वेल्व नाइन ये भी डिवाइड हो जाएगा, यानी थ्री से सारे नंबर डिवाइड हो रहे हैं, मतलब ये थ्री से भी क्वालिफाई कर रहा है, तो मतलब ये सिक्स से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम इसको चेक कर सकते हैं। बात आती है five twenty five and one twenty five. Divisibility में सबसे ज़्यादा अगर रूल रूल का यूज होता है तो नाइन और इलेवन का सबसे ज़्यादा यूज होता है। हालांकि काम बहुत सब करते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर यूज नाइन इलेवन का होता है। यहाँ पे भी वही है, फाइव के लिए क्या होना चाहिए, लास्ट में या तो जीरो हो लास्ट की डिजिट या तो फाइव हो, ठीक है। फिर से इसी तरीके से जैसे यहाँ पे देखिए फाइव का स्क्वायर आप करें, फाइव टू पावर वन लगाएंगे तो लास्ट डिजिट जीरो फाइव होनी चाहिए। फाइव टू पावर टू करेंगे यानी स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव यानी ट्वेंटी फाइव की डिविजिबिलिटी के लिए या तो लास्ट में डबल जीरो होना चाहिए या लास्ट की टू डिजिट डिवाइड होनी चाहिए ट्वेंटी फाइव से, या हम ये भी कर सकते हैं ट्वेंटी फाइव हो लास्ट में, ठीक है। सेम फाइव क्यूब अगर करते हैं यानी वन ट्वेंटी फाइव के लिए जानना है तो आप कह सकते हो लास्ट की थ्री डिजिट ज़ीरो होनी चाहिए या लास्ट की थ्री डिजिट 125 से डिवाइड होनी चाहिए। इसी तरीके से इससे रिलेटेड इससे रिलेटेड कोई खास क्वेश्चन आते नहीं हैं। बस इसी तरीके से पूछे जाएँगे, जैसे मैंने पूछा, कोई और नंबर ले लेते हैं, जैसे eight six four five six ऐसे मैंने नंबर लिख दिया और मैंने पूछा क्या ये सिक्स से डिवाइड है, तो आप कहोगे हाँ। चेक कर लेते हैं, देखते हैं, तो सिक्स यानी टू को क्वालिफाई कर रहा है, सिक्स डिवाइड लास्ट में है यानी टू को क्वालिफाई कर रहा है। अब देखते हैं तो सिक्स प्लस सिक्स ये वैसे भी थ्री से कट जाएगा, फाइव प्लस फोर नाइन ये भी, और एट यानी ये थ्री से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो इट मीन्स ये सिक्स से डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। मैंने अब हालाँकि इस टाइप के क्वेश्चन बनते नहीं है कि जैसे four six zero zero three zero zero लिख दिया जाए नंबर और ये पूछा जाए कि हाँ ये क्या ट्वेंटी फाइव से डिवाइड होंगे, तो हाँ बिल्कुल होंगे, लास्ट में डबल जीरो है, ठीक है। लेकिन हाँ ये बहुत डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन नहीं बनेंगे, डायरेक्टली तो ऐसे क्वेश्चन नहीं आएँगे कि हाँ फाइव से डिविजिबिलिटी पूछ ली जाए या ट्वेंटी फाइव से, लेकिन इनके रूल जो पता रहेंगे, इनसे इन्हें इनसे रिलेटेड जब रूल पता रहेंगे तो आपको बहुत सारी जगह कैलकुलेशन में या डिवीजन में बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। चलिए हम फिलहाल नेक्स्ट पे चलते हैं। अब बात करते हैं डिविजिबिलिटी बाय सेवन की, ठीक है। तो डिविजिबिलिटी बाय सेवन बताने से पहले मैं पहले आप लोगों को थर्टीन से रिलेटेड जैसे मैं बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे हम सीख लेते हैं पहले how to make divisibility rule. यहाँ मैं सारी सेवन के भी, इलेवन के भी, थर्टीन ऐसे कोई भी prime numbers की हम divisibility rule हम जान सकते हैं। तो जैसे हमें किसी भी प्राइम नंबर की divisibility rule बनाना है किसी भी प्राइम नंबर का, तो हम कैसे बनाएँगे। लेट से जैसे मैंने सेवनटीन ले लिया। अब सेवनटीन को जैसे हम कैसे जानेंगे, तो यहाँ पे देखिए सेवन है, तो हम क्या लिखेंगे, सेवन एन प्लस वन, यानी ये नंबर जो आएगा ये अगर सेवनटीन से डिविजिबल हो गया तो इट मीन्स वो सेवनटीन से डिविजिबल हो जाएगा। अब इसके लिए क्या करेंगे, तो इसके लिए देखो यहाँ पर आप देखिए क्या करोगे, सेवन कोई भी नंबर करते लिखते चले जाओगे नहीं, आप यहाँ पे इसका आर्ट फैक्टर आपको जानना पड़ेगा। जैसे सेवन वन जा सेवन करेंगे तो या सेवन फाइव जा थर्टी फाइव करेंगे, थर्टी फाइव प्लस वन, तो ये नहीं होने वाला है। तो हम क्या करने वाले हैं इसमें, सिंपल सा कुछ नहीं करेंगे। यहाँ पे इसको अगर मैं माइनस फाइव से करूँ, जैसे अब मैं माइनस फाइव से करता हूँ तो क्या हो जाएगा, सेवन माइनस सेवन फाइव जा थर्टी फाइव यानी minus thirty five plus one यानी थर्टी फोर, और ये सेवनटीन से डिवाइड हो रहा है, ठीक है। इट मीन्स ये डिवाइड हो जाएगा। जैसे हम कोई भी नंबर चेक कर लेते हैं, जैसे हमें पता है कि थर्टी फोर, थर्टी फोर क्या है कि सेवनटीन से डिवाइड होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये माइनस फाइव का फैक्टर यूज कर लेंगे, तो फोर more four minus five कितना हो जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, और ट्वेंटी में हम यहाँ पे माइनस कर देंगे, यानी कुल मिला के करेंगे प्लस, लेकिन माइनस ट्वेंटी लगा है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में ही माइनस प्लस माइनस होता है, तो इसलिए सेवनटीन और सेवनटीन इससे डिवाइड डिवाइड है, तो ये पता चल जाएगा, ठीक है।
जैसे 17 का स्क्वायर क्या होता है? 289 होता है। और ये हमें पता है कि 17 से डिविजिबल है। तो इसे हमें चेक करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे? देखो हमें ऑड फैक्टर पता चल गया। ऑड फैक्टर हम इसको बोलते हैं। ऑड फैक्टर हिंदी में इसको हम बोल सकते हैं विषम गुणनखंड या विषम पद बोल सकते हैं। ठीक है? विषम पद। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे? जैसे 289 है तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव तो यहाँ पे हम प्लस माइनस माइनस करेंगे तो 45 और 28 में से अगर हम 45 माइनस करेंगे तो 17 आएगा, जो कि डिवाइड होगा। ठीक है? तो ये इस तरीके से हम इसको 17 का निकाल सकते हैं। ऐसे ही यही नहीं, हम किसी भी नंबर्स का, जैसे सपोज़ करिए, मैंने जैसे मुझे 13 का निकालना है तो 13 के लिए क्या करेंगे? देखो यहाँ लास्ट में क्या है? थ्री तो यानी थ्री एन प्लस वन यानी कोई ऐसा नंबर हो, यानी एन कोई भी ऑड फैक्टर हो सकता है, ठीक है? जो इसको डिवाइड कर दे। तो हमें पता है जैसे अगर मैं फोर रख दूँ, यानी three into four plus one अगर मैं करूँगा तो थर्टीन आएगा, ठीक है? थ्री इंटू फोर यानी यहाँ पे हमें पता चल गया कि ऑड फैक्टर क्या हो गया, फोर हो गया। इस तरीके से आप भी बना सकते हैं। तो जैसे अब हमें जैसे जानना है तो थर्टीन का स्क्वायर जैसे वन सिक्सटी नाइन होता है। अब ये हमें करना है तो देखिए यहाँ पे नाइन लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? नाइन, और नाइन को हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स हम इसमें ऐड कर देंगे तो कितना हो गया? फिफ्टी टू। तो फिफ्टी टू थर्टीन से डिवाइड है, यानी देखो यहाँ से आप जान सकते हो, ठीक है। तो ऐसे कोई भी नंबर हम ले सकते हैं, जैसे मान लीजिए थर्टीन नाइन जा कितना होता है? One hundred seventeen, one hundred seventeen और सेवन फोर जा, देखो यहाँ पे ये फोर हमें पता है ऑड फैक्टर है, यहाँ पे मैंने मल्टीप्लाई किया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को हम बाकी के जो बचे हुए नंबर्स हैं उसमें हम प्लस करेंगे, ठीक है। ट्वेंटी एट प्लस इलेवन कितना हो जाएगा? थर्टी नाइन, और जो कि थर्टीन से डिवाइड है। तो इस तरीके से जान सकते हो। कोई भी और नंबर ले लीजिए, सपोज करिए जैसे ट्वेंटी थ्री या हम इलेवन का नंबर इलेवन ले लेते हैं, ठीक है। तो इलेवन के लिए क्या हो जाएगा, तो आपको पता है यहाँ पे भी हम वही यूज कर सकते हैं, एन प्लस वन। अब एन प्लस वन ऐसा कोई कौन सा नंबर होगा, तो जैसे आप कर सकते हो वन वन जा वन, तो वन प्लस वन टू आएगा, यानी ये नहीं डिवाइड होगा। आप ऐसे चले जाएंगे वन टेन जा तक जाएंगे तो वन टेन जा ten, ten plus one eleven ऐसे होगा, लेकिन टेन तो अपने आप में बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, माइनस वन करेंगे, तो हम प्लस वन माइनस वन कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो एन की वैल्यू अगर हम यहाँ पे माइनस वन रखते हैं तो हमें पता है minus one plus one zero हो जाएगा। तो अब यहाँ पे हमें कोई भी वैल्यू जाननी हो, सपोज करिए जैसे वन ट्वेंटी वन जानना है, तो हम क्या करेंगे, वन को ये ऑड फैक्टर हमें पता चल गया, क्या पता चल गया, ऑड फैक्टर पता चल गया। तो माइनस वन को वन से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन आएगा। इसमें से हम माइनस यानी जो बचे हुए पार्ट में माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा, इलेवन, और इलेवन वन इलेवन से डिवाइड होगा। तो हम इलेवन का भी इस, इस तरीके से भी हम जान सकते हैं, ठीक है। और एक तो अभी हम अल्टरनेट वाला रूल बताएंगे ही। अगर मुझे ऐसे सेवन का जानना हो, जैसे सेवन को अगर जानना है तो सेवन के लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा सेवन तो डायरेक्ट हम यहाँ से नहीं कर सकते क्योंकि उसका लिए कोई बनेगा नहीं, तो हम जैसे अगर फोर्टीन ले लें, ठीक है, अगर मैं फोर्टीन ले लेता हूँ तो फोर्टीन का पता है हमें, अगर बनाना है तो क्या करेंगे, हम लिखेंगे फोर एन प्लस वन, ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ कर देंगे। अगर हमें इसको सेवन से करना हो तो हम क्या करेंगे, जैसे अगर हम जाएंगे फोर वन जा फोर, तो फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा, फोर टू जा एट, एट प्लस वन नाइन, आप ऐसे चले जाएँगे लेकिन नहीं, लेकिन मैंने बताया ना कि जैसे प्लस और माइनस दोनों में आप कर सकते हो। तो अगर सपोज करिए जैसे फोर वन जा फोर मैंने लिखा तो minus four plus one minus ओ मतलब माइनस थ्री आ जाएगा, नहीं होगा। लेकिन जैसे मैं गया फोर टू जा एट तो minus eight plus one seven, यानी ये डिवाइड हो जाएगा। तो इसलिए हम इसको क्या करेंगे, यानी इसका ऑड फैक्टर अगर मैं कहूँ तो माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। अब कोई भी नंबर आप करके देख लीजिए तो ये माइनस टू से डिवाइड होता चला जाएगा, माइनस टू से होता जाएगा। जैसे मान लो अगर मुझे करना है, सपोज करिए मैंने लिख दिया three forty three, three forty three लिख दिया, अब इसको मुझे डिवाइड करना है तो क्या करेंगे, हमें पता है कि ये तो माइनस थ्री टू जा माइनस सिक्स हम ये लिख देंगे, ठीक है, माइनस सिक्स, अब थर्टी फोर में से माइनस सिक्स जाएगा तो कितना आएगा, ट्वेंटी एट। अब हमें पता है ट्वेंटी एट सेवन से डिवाइड होता है। अभी भी नहीं करना चाहो तो एक और बार कर लो, एट एट टू जा माइनस सिक्स अगर सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन आप लिखेंगे तो यहाँ पे सिक्सटीन टू से सिक्सटीन अगर आप माइनस करेंगे तो कितना बचेगा आपके लिए, फोर्टीन बचेगा, तो सेवन टू जा फोर्टीन। तो इस तरीके से जान सकते हो। देखिए हम एक और डिजिट डिविजिबिलिटी जान लेते हैं। जैसे कि अभी तो मैंने आप लोगों को बता दिया, जैसे सपोज करिए 119 को डिवाइड करना है, जैसे छोटे नंबर को डिवाइड करना है तो आपने देख लिया कि फोर एन प्लस वन हम करके इस तरीके से जान सकते हैं, जहाँ पे एन एक ऑड फैक्टर, ऑड फैक्टर मतलब क्या होता है, विषम पद या विषम गुणनखंड जिसको बोल सकते हैं। यहाँ पर क्या आएगा, माइनस टू। ये मैंने अभी बताया भी कि कैसे इसको कर सकते हैं। लेकिन अभी हमें जैसे ये जानना हो कि इससे बड़े नंबर्स हों, जैसे इसको सॉल्व करना है तो आप कर सकते हो nine multiply by nine minus two, यानी लास्ट के नंबर को माइनस करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, फिर देखिए क्या आएगा, माइनस एटीन आएगा। तो यहाँ पे ऐड करोगे तो प्लस माइनस तो माइनस ही होता है ना, तो इसलिए माइनस एटीन करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सेवन, और सेवन सेवन से डिवाइड हो रहा है, ये तो पता पता चल गया। लेकिन कुछ ऐसे नंबर आ जाए, सपोज करिए जैसे 456, यानी जब मोर देन फाइव डिजिट्स हो या फाइव डिजिट्स ही हो, मोर देन फाइव डिजिट्स हैं, तो हमें क्या करना है, उसको थ्री थ्री के पेयर में बना करके सॉल्व कर सकते हैं, जैसे टू थ्री सिक्स ऐसे लिख दिया गया, ठीक है। अब इसको हमें करना है तो देखिए यहाँ पे पहले इसको हम सबसे पहले थ्री पेयर बना देंगे, यानी वन टू के इसमें चाहो तो लिख सकते हो, नंबरिंग कर लो। यहाँ पे इसको इवन को ऑड से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए या ऑड को इवन से सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, उससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर क्या है, four hundred fifty six minus two hundred thirty six, यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये फाइव थ्री का टू और फोर टू का two hundred twenty, two hundred twenty जो है सेवन से डिवाइड नहीं होगा, इट मीन्स कि ये नंबर जो है सेवन से डिवाइड नहीं होगा। अब सपोज करिए जैसे ये तो सिक्स डिजिट नंबर है, अब यही नंबर अगर कोई मैं ऐसे लिख दूँ टू सिक्स और मैंने यहाँ पे लिख दिया two six and two hundred ten ऐसे। अब यहाँ पे देखो थ्री थ्री के पेयर में बनाओगे तो ये नहीं बनना है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक जीरो लगा देंगे, फिर हम इसको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो टू हंड्रेड टेन में से ट्वेंटी सिक्स अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टेन में सिक्स कट फोर, और यहाँ पे कितना बचेगा, टेन टेन टू कट एट, और ये one eighty four, one eighty four भी आपका देखिए सेवन नहीं होगा, यानी ये भी डिवाइड नहीं होगा। तो इस इस तरीके से हमें ये भी पता चल गया कि ये डिवाइड नहीं होने वाला है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सपोज करिए इससे भी बड़ा कोई नंबर आ जाए, जैसे कोई ऐसा नंबर लिख के आ जाए सिक्सटी फाइव four three two five seven seven ऐसे कोई नंबर लिख करके आ जाए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ भी हम थ्री थ्री के पेयर बनाएँगे, ठीक है? तो यहाँ पे हम एक ज़ीरो लिख लेंगे, वन टू थ्री। तो मैंने क्या बताया, ऑड नंबर्स को हम पहले एक साथ कर लेंगे, यानी प्लस कर लेंगे और इवन से हम उसको सेपरेट कर देंगे। तो देखिए यहाँ 577 है, प्लस सिक्सटी फाइव अगर आप करेंगे तो क्या हो जाएगा, सेवन फाइव ट्वेल्व और ये आ जाएगा six forty two. Six forty two में हम four hundred thirty two minus कर देंगे तो थर्टी यानी टेन, टू हंड्रेड टेन आ जाएगा आपका, ठीक है? ये हमें पता चल गया टू हंड्रेड टेन। तो देखिए टू हंड्रेड टेन क्या है, सेवन से डिवाइड हो जाएगा, तो इट मीन्स ये वैल्यू जो है, ये पूरी वैल्यू सेवन से डिवाइड हो जाएगी, ओरिजिनल वैल्यू, ठीक है? तो ये चीज़ आप लोगों को ये भी कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो जब भी मोर देन फाइव डिजिट्स होगा तो हमें ये वाला कॉन्सेप्ट यूज करना है सेवन की डिविजिबिलिटी के लिए, ठीक है? अब इलेवन की बात करते हैं। तो देखो इलेवन के लिए देखो, एक तो मैंने अभी बता दिया है इलेवन का निकालने के लिए वहीं पे, और अब हम क्या करेंगे, एक और तरीका सीखते हैं, जैसे four six three two five ऐसे समथिंग कुछ लिखा हुआ है। तो इसमें क्या किया जाता है, अल्टरनेट नंबर्स को हम प्लस करते हैं ऐसे, और फिर उसको हम क्या कर देते हैं, उसको सब्ट्रैक्ट करने पर अगर वो इलेवन या तो इलेवन आना चाहिए या जीरो आना चाहिए, या कुछ ऐसे नंबर आने चाहिए जो इलेवन से डिविजिबल हो, तो फिर इलेवन से ये पूरा नंबर ओरिजिनल नंबर जो है डिविजिबल होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो यहाँ पे जैसे इसको हमें चेक करना है तो देखिए four plus three seven, seven plus five twelve आ गया, और सिक्स टू एट, तो यहाँ पे एट आप लिख दोगे तो ट्वेल्व माइनस एट फोर, यानी ये जो चीज़ होगी ये नंबर जो है ये डिवाइडेबल नहीं होगा, ये चीज़ क्लियर हो गई। अगर हमें जैसे, लेकिन ऐसे करने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन अगर इसी को ऐसे करना हो four six three two five, तो हम यहाँ पे सिंपल सा ऐसे भी कर सकते हैं, एक साइड में कैसे भी चलते चले जाएं। जैसे फाइव प्लस टू करेंगे तो प्लस थ्री आ जाएगा, ठीक है, फाइव माइनस टू अगर हम डिफरेंस ले रहे हैं, यहाँ three minus six minus three आ जाएगा, यहाँ फोर, तो देखिए plus three minus three cancel out हो गया, फोर बच गया, फोर डिवाइड नहीं होगा, तो ऐसे आसान आसान हो जाएगा। कोई ज़रूरी नहीं है ऐसे, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे मैं यही नंबर लिख लूँ four six three two five, तो अगर मैं ऐसे करता हूँ तो फोर प्लस अगर से सिक्स माइनस करेंगे तो यहाँ पे माइनस टू आएगा, और थ्री से टू करेंगे तो प्लस वन आएगा, ठीक है, फाइव ऑलरेडी है तो फाइव ऐसे लिख देते हैं, तो five plus one six, six minus two four, यानी फिर से फोर आ गया, और फोर नहीं डिवाइड होगा इलेवन से, तो इस तरीके से हम कर सकते हैं। कोई भी एक नंबर और ले लेते हैं, सपोज करिए वन थ्री थ्री वन ले लिया, ठीक है, ये आपको पता है इलेवन से डिवाइड भी हो जाता है, तो हम क्या करेंगे, देखो वन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, ठीक है, और थ्री को वन से करेंगे, और सॉरी वन को थ्री से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, और थ्री को वन से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू आएगा, तो प्लस टू माइनस टू यानी जीरो, ये इलेवन से डिवाइड हो गया। तो आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब चलिए आगे देखते हैं, combined divisibility rule of seven eleven thirteen, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी बनते हैं। तो कंबाइंड divisibility rule देखते हैं सेवन इलेवन थर्टीन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखो मैंने लिख रखा है if a six digit number, ये गलत है, formed by repeating a three digit number of जैसे थ्री डिजिट नंबर, अब ये कैसे, जैसे देखो two five six, two five six, two one four, two one four, ये देखो ये थ्री थ्री डिजिट में रिपीट हो रहा है। तो इस टाइप का अगर है तो वो सेवन, इलेवन, थर्टीन, या हम ये भी कह सकते हैं वन जीरो जीरो वन से भी डिवाइड होगा, क्योंकि ये तीनों आपस में prime numbers हैं तो इनको मल्टीप्लाई करने पर वन जीरो जीरो वन आएगा, तो इससे डिवाइड होगा। लेकिन हम ये भी बोल सकते हैं कि कोई भी अगर नंबर है, ठीक है, कोई भी एक नंबर है वो सिक्स टाइम रिपीट हो रहा है, सिक्स टाइम रिपीट हो रहा है, ठीक है। जैसे अगर मैं कुछ भी लिख दूँ टू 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 ऐसे, फोर टू टू फोर ऐसे सिक्स टाइम जैसे रिपीट हो गया, तो ये थ्री से भी डिवाइड होगा, सेवन से भी डिवाइड होगा, इलेवन से भी डिवाइड होगा, थर्टीन से भी डिवाइड होगा, ट्वेंटी वन से भी डिवाइड होगा, थर्टी सेवन से भी डिवाइड होगा, वन जीरो जीरो वन से भी डिवाइड होगा। ये इतने नंबर से डिवाइड हो जाएगा अगर वही सेम नंबर अगर सिक्स टाइम रिपीट हो जाए, ठीक है। जैसे आपको पता है कि थ्री की डिविजिबिलिटी क्या होती है, देखिए two two plus four two six, two plus two plus two six, तो थ्री से डिवाइड हो जाएगा। सेवन की डिविजिबिलिटी अभी मैंने बताई, इलेवन से भी चेक कर सकते हो, two two zero, two two zero, two two zero ऐसे चेक कर सकते हो। तो इस तरीके से ये three seven eleven thirteen twenty one thirty seven one zero zero one इन सबसे डिवाइड होगा अगर वो सेम नंबर अगर सिक्स टाइम रिपीट हुआ है। तो ये चीज़, और इससे रिलेटेड सेम क्वेश्चन ये एक बार पूछा भी गया है, आ, मतलब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि if a six digit number, question ये था कि a six digit number if formed by repeating a three digit number, for example 256, 256, यही सेम क्वेश्चन था, 256, 256 या 678, 678 या लिखा हो, ऐसे ही कोई भी नंबर ऐसे लिखा हो, ठीक है। तो any number of this form, number of this form is always exactly divisible, divisible by दे रखा था only seven, only eleven, only thirteen या वन जीरो जीरो वन। तो इसका आंसर ये होगा, क्योंकि अभी मैंने जैसे बताया ना सेवन इलेवन थर्टीन ये तीनों से डिवाइड हो रहा है, ठीक है, सेवन इलेवन थर्टीन ये तीनों से डिवाइड हो रहा है, तो इस वजह से ये क्या हो जाएगा कि क्योंकि ये जब तीनों से डिवाइड हो रहा है तो सिर्फ सेवन से तो हो नहीं रहा, सिर्फ इलेवन से तो हो नहीं रहा, सिर्फ थर्टीन से नहीं हो रहा, तो जब तीनों से हो रहा तो आंसर इसका वन जीरो जीरो वन होगा, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिलहाल पूछे कई बार पूछे भी गए हैं, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर ये वीडियो आपको समझ में आया है, सब क्वेश्चन इसके अच्छे लगे, कॉन्सेप्ट अच्छा लगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। एंड हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो की सारी लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।